Hello friends, तो आपका स्वागत है हमारे चैनल Latest Notification में। तो मैं आज आपको बताने वाला हूं कि Guwahati University में जो फिफ्थ सेमेस्टर के एग्ज़ामिनेशन चल रहा है उसका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न, तो क्वेश्चन पेपर कैसे और किस टाइप का आ रहा है, तो इस वीडियो में आपको सब कुछ देखने को मिलेगा कि क्वेश्चन पेपर का पैटर्न क्या है। तो आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चल जाएगा कि आने वाले एग्जामिनेशन में जो क्वेश्चन पेपर होने वाला है वो कैसा है। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जो अंडर ग्रेजुएट फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं और फर्स्ट और थर्ड सेमेस्टर के स्टूडेंट्स को भी बहुत ही हेल्पफुल होगा, क्योंकि उस जिस प्रकार का क्वेश्चन पेपर अभी आ रहा है वैसा ही क्वेश्चन पेपर आने वाले एग्जामिनेशन में भी आने वाला है। तो अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना ताकि आपको Latest Notification सबसे पहले मिल सके। तो मैं आपको लेके चलता हूँ Guwahati University के जो आज के क्वेश्चन पेपर थे बीकॉम फिफ्थ सेमेस्टर के, उसको दिखा देता हूँ आपको और कुछ अच्छे से बताने की कोशिश करता हूँ कि क्वेश्चन पेपर जो था वो किस प्रकार से था और किस टाइप का क्वेश्चन आया। तो चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ क्वेश्चन पेपर की तरफ। तो फ्रेंड्स, आपके स्क्रीन के सामने क्वेश्चन पेपर दिख रहा होगा आपको यहाँ पे। तो ये क्वेश्चन पेपर है फिफ्थ सेमेस्टर का, ओपन टेक्स्ट बुक एग्जामिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ गया है, ओपन टेक्स्ट बुक एग्जामिनेशन। उसके बाद यहाँ पे पेपर कोड दिया गया है। उसके बाद यहाँ पे आपको बताया गया है कि 56 मार्क्स का ये क्वेश्चन पेपर है और आपका टाइम लिमिट यहाँ पे दिखाया गया है 3 घंटे का है। तो और उसके बाद आपका यहाँ पे पेपर को दो ग्रुप में डिवाइड किया गया है, ग्रुप ए और ग्रुप बी। तो यहाँ पे आपको दिखने को मिलेगा ग्रुप ए यहाँ पे 28 मार्क्स कैरी कर रही है। उसके बाद आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा ग्रुप बी, यहाँ पे ग्रुप बी है तो ये भी 28 मार्क्स कैरी कर रही है। तो यहाँ पे ग्रुप ए में जो आपको वर्ड लिमिट दिया जाएगा वो थोड़ा कम हो सकता है और जो ग्रुप बी में है वो ज़्यादा हो सकता है आपको आंसर लिखने का word limit within 600 words. और ग्रुप जो है वो अच्छे से डिवाइड कर दी गई है आपको ताकि आप अच्छे से आंसर लिख सके। तो यहाँ पे सबसे पहले दिया गया है 1 मार्क्स का 4 क्वेश्चन दिया गया है, आपको यहाँ पे दिख रहा होगा यहाँ पे ये वाला 1 मार्क्स का 4 क्वेश्चन। उसके बाद आपको यहाँ पे 3 क्वेश्चन दिया गया है 2 नंबर पे, और ये 3 क्वेश्चन है जो मार्क्स कैरी कर रही है, 2 मार्क्स कैरी कर रही है ये क्वेश्चंस, और इसमें ईच विद इन 30 वर्ड्स लिखा गया है, मतलब 30 वर्ड्स में आपको इसका आंसर देना है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे 30 वर्ड्स लिखा गया है, तो इसका आंसर आपको 30 वर्ड्स में देना है। 3 क्वेश्चन है और ये मतलब कि इसमें ऑप्शनल नहीं है, तीनों का आपको आंसर देना ही होगा। तो उसके बाद आपको नीचे में लेके चलता हूँ पेज नंबर 3 में। उसके बाद यहाँ पे क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है आंसर एनी 3 क्वेश्चंस। तो ये देखिए आप यहाँ पे आंसर एनी 3 क्वेश्चंस, तो यहाँ पे दिया गया है विद इन 200 वर्ड्स। तो और यहाँ पे आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे 5 क्वेश्चन से, तो आपको इनमें से सिर्फ 3 ही का आंसर लिखना है, तो वो भी 200 वर्ड्स में। तो यहाँ पे आप 200 वर्ड्स में लिखना है, तो उससे ज़्यादा भी हो सकता है बट बहुत ज़्यादा नहीं हो सकता है, 220 उससे ज़्यादा बेसी आप वर्ड्स में मत लिखिएगा आंसर, नहीं तो आपको प्रॉब्लम हो सकता है। उसके बाद आपको दिया गया है यहाँ पे चार नंबर पे यहाँ पे any four question from the following, तो यहाँ पे छः क्वेश्चन है आपके और आपको सिर्फ यहाँ पे चार ही क्वेश्चन का आंसर लिखना है। और आपका यहाँ पे वर्ड लिमिट साफ साफ देख दिया गया है सिक्स हंड्रेड वर्ड्स। और एक चीज़ मैं बताना भूल गया, यहाँ पे तीन नंबर जो क्वेश्चन है इसमें मार्क्स जो कैरी कर रही है ये सिक्स इंटू थ्री, तो यहाँ पे छः मार्क्स कैरी कर रही है क्वेश्चंस। ये देखिए छः मार्क्स का क्वेश्चन होगा यहाँ पे। तो आप जो भी मार्क्स आपका कैरी कर रही है यहाँ पे आपको दिख जाएगा। और यहाँ पे जो फोर नंबर में दिया गया है any four questions from the following, तो यहाँ पे सेवन मार्क्स कैरी कर रही है आपका ग्रुप बी के अंदर। तो यहाँ पे देख रहे हैं कि seven into four twenty eight marks का ये क्वेश्चंस होगा। तो यहाँ पे आपको सिक्स हंड्रेड वर्ड्स लिमिट दिया गया है, तो आपको six hundred words limit six fifty होने से भी चल जाएगा, पर आपको सिक्स हंड्रेड से कम में नहीं लिखना है, नहीं तो आपका मार्क्स डिडक्ट हो सकता है। तो यहाँ पे ये था क्वेश्चन पेपर। यहाँ पे आपको total fourth number group B में आपको छः क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और आपको उनमें से सिर्फ चार ही का आंसर लिखना है, तो विद इन सिक्स हंड्रेड वर्ड्स। तो ये क्वेश्चन पेपर आज के बीकॉम फिफ्थ सेमेस्टर एग्जामिनेशन का था, बिजनेस एनवायरनमेंट। तो सभी का क्वेश्चन पेपर इसी टाइप के आने वाले हैं। तो जितना भी अभी एग्जामिनेशन होने वाला है BCom, BA, BSc, first sem, third sem, fifth sem, सबका क्वेश्चन पेपर का पैटर्न इस प्रकार से होने वाला है, ग्रुप ए, ग्रुप बी। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना, ताकि मैं आपके लिए हमेशा Latest Notification Guwahati University से लेके आता रहता हूँ। तो बेल आइकन भी प्रेस कर देना। तो वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।